Nine unbelievable facts about General retired Pervez Musharraf. साबिक जनरल परवेज मुशर्रफ के नौ नाकाबिले यकीन हकाइक। दोस्तों, पाकिस्तान के साबिक सदर और साबिक army chief general Pervez Musharraf Pakistani तारीख के वो वाहिद मिलिट्री डिक्टेटर हैं जिन्होंने दो बार मुल्क के आइन को मुअत्तल किया और इन पर दो बार जानलेवा हमला भी हुआ, लेकिन ये दोनों ही बार अपनी मॉडर्न बुलेट प्रूफ और बम प्रूफ जदीद गाड़ियों में लगे जैमर्स की वजह से बाल बाल बच गए। और ये पाकिस्तानी तारीख में पहले मिलिट्री डिक्टेटर थे जिन्होंने प्राइवेट मीडिया चैनल्स जैसे अजाब को पूरी कौम पर मुसल्लत भी किया और ये वाहिद पाकिस्तानी डिक्टेटर थे जिनको अदालत ने फांसी की सजा भी सुनाई। लेकिन क्या आप जानते हैं कि नवाज शरीफ की हुकूमत को चलता करने वाले और एक डील के जरिए सऊदी अरब भेजने वाले जनरल परवेज मुशर्रफ खुद एक दफा कोर्ट मार्शल होने से बड़ी मुश्किल ही बचे थे और फिर ये तरक्की करते करते फोर स्टार जनरल भी बन गए। लेकिन वो क्या वजह थी जिसकी वजह से इनका आर्मी में कोर्ट मार्शल होने वाला था? परवेज मुशर्रफ ने आसिफ अली जरदारी के हवाले से ऐसा क्या इंकशाफ किया जिसने पाकिस्तानी मीडिया में हलचल मचा दी? दो हज़ार दो में मुशर्रफ ने इस वक्त के एयर चीफ को ऐसा क्या हुक्म दिया था जिसने भारतीय फौज के पसीने छुड़वा दिए? और पाकिस्तान में मुशर्रफ के कितने घर मौजूद हैं? दुबई और लंदन में मौजूद फ्लैट्स इन्होंने कैसे हासिल किए हैं? और आज की नाकाबिले यकीन फैक्ट से भरपूर इस वीडियो में हम आपको इन सब बातों का जवाब देने वाले हैं। और अगर आपको TalkShawk चैनल की ये इंफॉर्मेटिव वीडियोस पसंद आ रही हैं तो अभी सब्सक्राइब के बटन को दबाकर और घंटी के आइकॉन को क्लिक करके ऑल पे क्लिक करें और TalkShawk की फैमिली का हिस्सा जरूर बन जाए। फैक्ट नंबर वन, दोस्तों परवेज मुशर्रफ का ताल्लुक एक सादा से घराने से था और ये ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ तैंतालीस को पुरानी दिल्ली के इलाके मोहल्ला कच्चा सादुल्ला में पैदा हुए थे और जिस जगह इनकी रिहाइश थी इसे नहर वाली हवेली कहकर पुकारा जाता था। इनके वालिद सैयद मुशर्रफुद्दीन पाकिस्तान के फॉरेन अफेयर्स के सेक्रेटरी थे, जबकि वालिदा बेगम जरीन मुशर्रफ एक पढ़ी लिखी घरेलू खातून थी। सैयद परवेज मुशर्रफ अपने तीन भाइयों में दूसरे नंबर पे थे और इनकी वालिदा बचपन से ही प्यार से इनको पिल्लू के नाम से पुकारती थी। आपको ज्यादा हैरत ये बात जानकर होगी कि दिल्ली में ये सर सैयद अहमद खान के हमसाए थे और इनके वालिद अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट भी थे और इनकी तालीमी काबिलियत की वजह से ही हुकूमत पाकिस्तान में यही आला ओहदों पर खिदमात सर अंजाम देते रहे। जब परवेज मुशर्रफ सिर्फ चार साल के थे तो इनका खानदान पाकिस्तान बनने से चंद महीने पहले ही हिजरत करके कराची आ बसा था और फिर ये अपने वालिद के साथ तुर्की के कैपिटल अंकारा में सात साल रहे और इन्होंने तुर्क जुबान भी बोलनी सीख ली। लेकिन फिर ये पाकिस्तान वापस आए और लाहौर के एफ सी कॉलेज से इन्होंने मैथमेटिक्स यानी कि रियाजी में इंटरमीडिएट का इम्तिहान पास किया और इसके बाद उन्नीस सौ इकसठ में काकुल में मौजूद पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी में कैडेट भर्ती हुए और उन्नीस सौ चौंसठ में सेकंड लेफ्टिनेंट के तौर पर अपने कैरियर का आगाज किया। फैक्ट नंबर टू, दोस्तों आर्मी में भर्ती होने के एक साल बाद ही उन्नीस सौ पैंसठ में परवेज मुशर्रफ का अनऑथोराइज्ड लीव यानी कि बिना बताए छुट्टी पर जाने की वजह से कोर्ट मार्शल होने वाला था, लेकिन इसी दौरान पाक भारत जंग छिड़ गई और इनको फ्रंट लाइन पर जंग के लिए भेज दिया गया। लाहौर और सियालकोट के महाज पर जंग में परवेज मुशर्रफ ने इंतहाई बहादुरी से दुश्मन का मुकाबला किया और ये गोलाबारी में भी अपनी जगह पर साबित कदम रहे और एक इंच भी पीछे नहीं हटे।
इनकी इस जुर्रतमंदी और दिलेरी की वजह से ही इनको इम्तियाजी सनद से भी नवाजा गया और इस जंग के खात्मे के बाद Pervez Musharraf ने एस एस जी कमांडोज के ग्रुप को ज्वाइन कर लिया, जहां पर ये छह साल कमांडो की खिदमत भी सरंजाम देते रहे। ये अपनी काबिलियत की वजह से तरक्की करते गए और आपको ये बात जानकर शदीद हैरत होगी कि Pervez Musharraf को फोर स्टार जनरल के रैंक पर प्रमोशन मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने दिया था और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने तीन सबसे सीनियर आर्मी ऑफिसर्स को छोड़कर चौथे नंबर पर मौजूद जनरल Pervez Musharraf को पाकिस्तानी फौज का सिपा सलार मुकर्रर कर दिया था। फैक्ट नंबर थ्री, दोस्तों सात अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को आर्मी चीफ बनने वाले Pervez Musharraf और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ में इख्तलाफात कारगिल वॉर की वजह से सामने आना शुरू हो गए थे, क्योंकि Pervez Musharraf के मुताबिक इस महाज पर भारत की गर्दन इन्होंने दबोच ली थी, लेकिन नवाज शरीफ ने अमरीका जाकर गैर महफूज तरीके से फौजियों को वापस बुलाने का हुक्म दिया था, जिसकी वजह से बहुत से जवानों की शहादतें हुई। इसके बाद जब जनरल Pervez Musharraf श्रीलंका के शहर कोलंबो के ऑफिशियल विजिट से वापस आ रहे थे तो इनका जहाज पाकिस्तानी हदूद में था ही, तो नवाज शरीफ ने इनकी जगह ख्वाजा जियाउद्दीन को आर्मी चीफ बना दिया और Pervez Musharraf के तैयारे को लैंडिंग करने की इजाजत ना दी और पायलट को भारत में लैंडिंग का हुक्म दिया, तो इससे हालात मजीद बिगड़ गए। पायलट ने बहुत मुश्किल से जहाज को कराची एयरपोर्ट लैंड किया और इसके साथ ही कराची के कोर कमांडर ने इनका आर्मी चीफ जैसा इस्तकबाल भी किया और फिर तमाम कोर कमांडर्स और ग्राउंड फोर्सेस की मदद से नवाज शरीफ की हुकूमत का तख्ता उलट दिया गया और इनको गिरफ्तार करके अडियाला जेल भिजवा दिया गया। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे को आइन मुअत्तल करते हुए मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया और मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव Pervez Musharraf बन गए। तैयारा अगवा केस में नवाज शरीफ के खिलाफ मुकदमा चलाकर इन्हें सजा देने से पहले ही सऊदीया के किंग फहद से जाती मरासिम होने की वजह से नवाज शरीफ और इनके खानदान ने एक डील के जरिए दस साल तक जिला वतनी में गुजारने का अहद किया और अहलो अयाल समेत मुल्क छोड़कर चले गए। इसके बाद Pervez Musharraf ने अवामी रेफरेंडम के जरिए खुद को वर्दी में सदर मुंतखब कराया और अपना इख्तदार मज़ीद मुस्तहकम किया, जो कि अठारह अगस्त दो हज़ार आठ को खत्म हुआ। फैक्ट नंबर फोर, दोस्तों अपने इख्तदार के शुरुआती दिनों में ही मुशर्रफ ने एक ऐसा फैसला किया जिसने पूरी पाकिस्तानी कौम को अगले कई सालों तक आग और खून की एक वादी में धकेल दिया। नाइन इलेवन के वाक़े के बाद जनरल Pervez Musharraf ने इस वक्त के अमरीकी सदर बुश की एक कॉल पर अमरीका की दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में शामिल होने का फैसला कर लिया और अफगानिस्तान पर हमले के लिए पाकिस्तान की एयर बेसिस इन्हें दे दी, जिससे अफगानिस्तान की सरजमीन को तो खून में नहलाया ही गया, लेकिन साथ ही साथ पाकिस्तान भर में भी आग और खून का एक दरिया खुल गया और आम अवाम, फौजी जवानों, पुलिस के साथ साथ खुद Pervez Musharraf भी इसकी जद में आए और इन पर भी दो दफा जानलेवा हमला हुआ। Pervez Musharraf पर पहला हमला चौदह दिसंबर दो हज़ार दो को हुआ, जबकि दूसरा हमला पच्चीस दिसंबर दो हज़ार दो को हुआ। खुशकिस्मती से दोनों बारी ये इन हमलों में महफूज रहे, लेकिन मुल्क का हर शहर खासकर फाटा अमन व अमान के हवाले से गैर महफूज हो गए। फैक्ट नंबर फाइव, दोस्तों सन दो हज़ार दो में भारत ने अपनी पार्लियामेंट पे हुए मशकूक हमले का बहाना बनाकर अपनी फौजें सरहदों पर लाकर खड़ी कर दी और नतीजे में पाकिस्तान की फौजें भी सरहदों पर मुल्क की हिफाजत के लिए पहुंच गईं। इसी दौरान Pervez Musharraf को ये इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स मिली कि मकबूजा कश्मीर के रास्ते इंडियन एयरफोर्स रात के अंधेरे में मखसूस मुकामात पर सर्जिकल स्ट्राइक का मंसूबा बना चुकी है। इस पर जनरल Pervez Musharraf ने इस वक्त के पी ए एफ यानी कि पाकिस्तान एयरफोर्स के आर्मी एयर चीफ मुशर्रफ मीर को हुक्म दिया कि फौरी तौर पर इंडिया के खास टारगेट्स को सिलेक्ट करो और स्ट्राइक करो और सुबह दोबारा घुस कर मारना। एयर चीफ ने मंसूबा बनाकर पेश किया तो मुशर्रफ ने इंडियन हाई कमांड से राब्ता किया और कहा कि हमें तुम्हारे मंसूबे का इल्म है और अगर ऐसा किया तो तुम्हारे साथ जो होगा वो पूरी दुनिया देखेगी। इस पैगाम ने भारतीय हाई कमांड के पसीने छुड़ा दिया और दोबारा इनको ऐसा करने की जरूरत नहीं हुई। और फिर कुछ ही अरसे बाद इन्होंने अपनी फौजें भी वापस बुला ली। याद रखें ये वो दौर था जब भारत का डिफेंस मिनिस्टर यानी कि वजीर दिफा नरेंद्र मोदी था और इसने फौजें बॉर्डर तक बुलाकर और कई महीने एक्सरसाइजेस कराकर भारतीय कौम का बिलियंस ऑफ डॉलर जाया करा दिया था। फैक्ट नंबर सिक्स, दोस्तों Pervez Musharraf के आखिरी साल में मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की जिस तरह प्लानिंग के साथ मारा गया, इनके इक्तदार को इसने और भी ज्यादा कमजोर कर दिया और इन पर मोहतरमा के कत्ल का इल्जाम भी लगता रहा। लेकिन इन्होंने फौरन ही मीडिया पर आकर एक दबंग किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की और तमाम सवालात के जवाब देकर सबको चुप करवा दिया। अपने इक्तदार के खात्मे के कई सालों बाद एक इंटरव्यू के दौरान इन्होंने इंकशाफ किया कि बेनजीर भुट्टो को आसिफ अली जरदारी ने एक साजिश के तहत कत्ल करवाया था और यह भी इंकशाफ किया कि मोहतरमा के भाई मुर्तजा भुट्टो को भी कत्ल करवाने वाला आसिफ अली जरदारी ही था, क्योंकि दोनों में शदीद नफरत पाई जाती थी। इस कदर नफरत के मुर्तजा भुट्टो ने अपने बाथरूम में पेशाब करने वाली जगह पर जरदारी की तस्वीरें लगा रखी थी और एक बार तो मुर्तजा भुट्टो ने अपने गार्ड से कह के आसिफ अली जरदारी को किडनैप कराया था और इसकी मूछें भी कटवा दी थी। लेकिन फिर इसके बाद पुलिस के जरिए मुर्तजा भुट्टो का खूनी कत्ल करा देना, वो भी अपनी बीवी की हुकूमत में, और आज तक इनके कातिलों का पकड़े ना जाना इस बात का सबूत है कि इस सबके पीछे आसिफ अली जरदारी ही था। आसिफ अली जरदारी को पाकिस्तान का करप्ट तरीन इंसान कहते हुए Pervez Musharraf ने यह भी कहा कि ये इंतहाई घटिया इंसान है जो कि पैसा और इक्तदार के लिए किसी भी हद से गुजर सकता है। मुशर्रफ ने अपनी autobiography In the Line of Fire भी लिखी है, जिसमें इन्होंने बहुत से इंकशाफात किए हैं और इस किताब को इंटरनेशनल लेवल पर बहुत पसीराई भी मिली है। फैक्ट नंबर सेवन, दोस्तों आप जनरल Pervez Musharraf को आइन तोड़ने वाला मुजरिम कह सकते हैं, अमरीकी सदर बुश की एक कॉल पर लेटने वाला भी कह सकते हैं और हजारों अफगान मुसलमानों का कातिल भी कह सकते हैं। नवाज शरीफ और जरदारी जैसों को अमरीकी दबाव पर एन आर ओ देने वाला मुजरिम भी कह सकते हैं। लेकिन करप्शन एक ऐसी चीज है जिसका Pervez Musharraf से दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं था और ना ही किसी मेगा प्रोजेक्ट में करप्शन या किकबैक्स का कोई सबूत मिलता है। तो फिर सवाल पैदा ये होता है कि इनके पास पाकिस्तान में करोड़ों मालियत के घर कैसे आए और लंदन और दुबई में मौजूद इनके लग्जरी फ्लैट्स किसने दिए? तो इस बात का जवाब आपको थोड़ी सी तहकीक और वेरिफिकेशन से मिल जाएगा। पाकिस्तान में हर रिटायर होने वाले आर्मी चीफ को सोलह सौ गज का एक प्लॉट या फिर आठ सौ गज के दो प्लॉट्स मिलते हैं और साथ ही एक खतीर रकम भी रिटायरमेंट पे मिलती है। तो जनरल Pervez Musharraf ने एक के बजाय दो प्लॉट आठ सौ गज वाले लिए थे और इनको बेचकर हासिल होने वाली रकम से मजीद प्लॉट्स लेकर इन पर घर तामीर करवाए। इस तरह ये कोर कमांडर जब थे तो इस वक्त मिलने वाले प्लॉट्स भी इन्होंने बेचकर कारोबार में लगा दिए थे। जहां तक लंदन और दुबई के फ्लैट्स का ताल्लुक है तो ये भी अपने कारोबार और कमाई से ही हासिल किए हैं। और आपको हैरत का झटका ये जानकर लगेगा कि इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज में जाकर एक लेक्चर देने का परवेज मुशर्रफ एवरेज एक लाख पच्चीस हजार डॉलर यानी कि ढाई करोड़ रुपया और ज्यादा से ज्यादा दो लाख डॉलर यानी कि चार करोड़ रुपए से भी ज्यादा कमा लेते थे। और इन्हीं पैसों से ये अपना कारोबार भी करते रहे और अपनी प्रॉपर्टीज भी बनाते रहे। और ये सब परवेज मुशर्रफ ने अपनी सियासी जमात ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग बनाते वक्त इलेक्शन कमीशन में डिक्लेयर भी कर दिया था और इनकी आज तक की कोई खुफिया प्रॉपर्टी या फिर कोई ऑफशोर अकाउंट्स सामने नहीं आ सके। फैक्ट नंबर एट, दोस्तों परवेज मुशर्रफ ने उर्दू स्पीकिंग फैमिली की एक पढ़ी लिखी खातून सहबा मुशर्रफ से शादी की, जिनसे इनके दो बच्चे बिलाल मुशर्रफ और आयला मुशर्रफ पैदा हुए। इनका बेटा बिलाल मुशर्रफ दुबई में कंस्ट्रक्शन का बहुत बड़ा बिजनेस भी कर रहा है और अमेरिका की I T के सेंटर सिलिकॉन वैली में कारपोरेट लेवल पे भी काम कर रहा है। जबकि इनकी बेटी आयला मलिक फिल्म डायरेक्टर आसिम रजा की बीवी हैं। और आपको ज्यादा हैरत का झटका ये जानकर लगेगा कि परवेज मुशर्रफ की नवासी मरियम रजा ने प्यार the metre song में मॉडलिंग करके शोबिज इंडस्ट्री में कदम रख दिया है। एक और हैरान कर देने वाली हकीकत जो बहुत ही कम लोग जानते हैं वो ये है कि भारत के मशहूर फिल्म डायरेक्टर और प्रोड्यूसर जावेद अख्तर के साथ भी इनकी रिश्तेदारी है और ये जावेद अख्तर के एक तरह से बहनोई लगते हैं। फैक्ट नंबर नाइन, दोस्तों पाकिस्तान पर नौ साल पूरे हुक्मरानी करने वाले परवेज मुशर्रफ दुनिया की अदालतों से तो हर तरह के जुर्म की सजा पाने से बच चुके हैं, लेकिन ये कुदरत के अंजाम से नहीं बच सके। परवेज मुशर्रफ एमेलोइडोसिस नामी एक बीमारी का शिकार हैं, जिसके मरीज पूरी दुनिया में सिर्फ पच्चीस अफराद हैं और इस बीमारी का कोई इलाज मौजूद नहीं है। ये बीमारी आहिस्ता आहिस्ता आपको अंदर से खोखला कर देती है और आप चलने फिरने के काबिल भी नहीं रहते और ना ही सोचने समझने की सलाहियत बाकी रहती है। ये दुबई के एक महंगे अस्पताल में जेरे इलाज हैं और डॉक्टर अब हर तरह की उम्मीद खो चुके हैं और बस एक तरह से इनकी मौत का इंतजार कर रहे हैं। इन्होंने अपना आखिरी वक्त पाकिस्तान में गुजारने के लिए हुकूमत पाकिस्तान को दरखास्त भी लिखी थी, जिस पर अभी तक कोई फैसला नहीं हो सका कि इनको आने दिया जाएगा या नहीं, लेकिन आज भी बहुत से लोग इनको हीरो कहते हैं। दोस्तों आप इन्हें हीरो या विलन में से क्या मुंतखब करेंगे, कमेंट में लिखकर हमें आगाह जरूर करें। और परवेज मुशर्रफ की जिंदगी के बारे में कोई ऐसा फैक्ट जो आपको मालूम हो जो हम नहीं बता सके तो कमेंट सेक्शन में लिखकर हमसे शेयर जरूर करें। मजीद ऐसी ही जबरदस्त वीडियोस के लिए TalkShawk के चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें।